नागपूर पुलिस आयुक्त ताले में पुलिस विभाग और मुसलिम संगठुनों की बीच चर्चा हुई बैटक की अध्यक्षता खुद पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने की मुहमत पैगंबर के जनम दिन यानी इदे मिलाद के मौके पर निकलने वाले जुलूस पर चर्चा की गई इस बैटक में सभी जोन के डी सीपी मौजूद थे पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने मुंबई पुने का हवाला देकर जुलूस को 30 तारीक को निकालने का सुझाओ दिया लेकिन मुसलिम जंगठोनों ने सुझाओ पर असहमती जताते हुए 28 तारीक को ही जुलूस निकालने की मांग की पुलिस आयुक्त ने 28 सितंबर को सुबह 8 बजे से दुपहर एक बजे तक जुलूस निकालने की अनुमती दे दी है आपको बता दे कि गणपती विसरजन भी 28 तारीक को ही होने वाला है दोनों दहवारों को ध्यान में रखते हुए नागपूर कमिशनर अमितेश कुमार ने दोनों ही समुदायों के लोगों से शांती बनाए रखने वो दोनों दहवारों को भाईचारे से मननने की अपील किये साथ ही साथ उन्होंने आश्वासन दिया के पूरे शहर में नागपूर पुलिस द्वारा कड़ा बंदोबस्त भी किया जाएगा शहर के सिरातुल नभी कमिटी और बाकी जो अलग-अलग जगे से आएवे मौलानाओं के साथ ईद के जुलूस के बारे में चर्चा हुई है ईद और गनपती का विसरजन उत्सोव एक साथ आया है और सभी गनपती मंडल हों या ईद के जुलूस के आयोजक हों सभी के साथ चर्चा हमारे हमारी आज हुई है अब आगे के दौर में डी सी पी और सीनियर पी इस चर्चा करेंगे और जो भी आवश्यक कदम है उठाई जा रही है नागपूर शहर के अंदर जो निरने गया गया है यह एक एतिहासिक निरने है पुरे भारत के लिए क्योंकि आज यहां पर जो लोग संगर्श कर रहे थे हफ्ते बर से सीपी साहब से या हर कोई पुलिस अधिकारियों से सबसे बाचीत कर रहे थे है कि जशने इदे मिलादुन नभी 28 तारीक को है हमारे अहल सुन्नत जमाद और तमाम तहरी के नागपूर शहर की तमाम संगड़न और जितने यहां के कमिटी है इमान तंजीम सुनिय उत्फोर्स जितने भी कमिटी है जिन्होंने में काम किया है इसमें उनका मैं मेराज कमि जशने इदे मिलादुन नभी 28 तारीक को है सुबह 7 बजे फजर के बाद से जो निकलना है अपने अपने घरों से मुख्या जो जुलूस है वो 8 बजे निकलेंगा और एक बजे तक के जुलूस को समाप कर दिया जाएगा तो सबीसे अपील रहेंगी गुजारिश रहेंगी जितने आशी के रसूल अपने आपको जो नारा देते है वो फजर की नमाज में आए फजर की नमाज पड़े उसके बाद जुलूस में निकल जाए और जल से जल जुलूस को समाप करें कि जो आने वाला तेवार है जो हमारे हिंदू समाज के लोगों का गनपती विसरजन है उसका भी हमको ध्यान रखना है उसके बाद वो जो अपना प्रोग्राम तयार कर रहे है उस हिसाब से वो करेंगे तो इसलिए हमको ये सब काम करना है और सब को यही बोलना है कि जशने इदे मिलादुन नभी जिस तरीके से अमन और शान्ती के साथ सफेद कपड़ों के हमारे मजजित के आइमा हजराद भी काफी तेदाद में हम मौजूद थे उनका भी बहुत बड़ा इसमें योगदान है कोशिश है मेनत है हम उनसे भी गुजारिश अपील करेंगे कि जुमा की दिन तकरीर के अंदर जब हम तकरीर करते हैं तो सब लोगों को इस समय का ध्य दिला है फजर की नमास पड़े बाद जशने विलादत के लिए आपको तैयार रहना है और उसके बाद जुलूद शुरू करना है जब हमारे आइमा मजजित से एलान करेंगे तो मेको यह शंका नहीं है कि कोई उनकी बात को नहीं मानेंगा पूरे ही जनता अहले सुनत जमा के दिन इसका इलान करें